प्रस्द कतावाचक पंडत प्रदीप मिश्वरा ने राधारानी के जन्म और विवा से जुड़े अपने बयान पर राधारानी के सामने नाक रगड कर माफी मांग ली विशनिवार बरसाना पहुँचे राधारानी मंदर में दंडवत प्रणाम किया और अपने बयान पर माफी मांगी देखिए ये खास रपोर्ट राधारानी विवात पर माफी मांगने बरसाना पहुँचे पंडत प्रदीप मिश्वरा राधारानी किसम ने साश्टांग दंडवत हुए नाक रगड कर माफी मांगी माफी मांग कर प्रदीप मिश्वरा ने हाद चोड़ कर व्रजवासियों का किया अभिननन प्रदीप मिश्रा बोले राधारानी मेरी इस व्रजवासियों के प्रेम ने मुझे बुलाया राधारानी पर दिये बयान के बाद विवादों में आए कथावाचक पंड़त प्रदीप मिश्रा शनिवार दोपहर बरसाना पहुचे यहां उन्होंने राधारानी को दंड़वत प्रडाम किया और नाक रगड़ कर माफी मागी प्रदीप मिश्रा के आगमन पर बरसाना मंदर में सुरक्षा बढ़ा दी गई थी मावी मांगने के दौरान प्रदीप मिश्रार आधारानी की भत्ती में लीन नजर आए और ध्यान लगा कर अपने बयान पर पच्चत आप भी किया है है अध्या अध्या लुट्टरा पार अध्या नजर आश है को अध्याओ कर आए ऐक बास टोला आज है को जाल आए एऊ कर दो कर दो कि साफच具 अप्राइबे सप्राइबे सो अजायArthur कि सामी इह प्राजर इसके बाद मंदर से बाहर निकले हाथ जोड कर ब्रजवासियों का अभिननन किया है मेडिया से चर्चा में उन्होंने कहा मैं ब्रजवासियों के प्रेम की वज़ा से यहां आया हूं लागली जी ने खुद ही इशारा कर मुझे यहां बुलाया मेरी वानी से किसी को ठेस पहुची है तो उसके लिए माफी मांगता हूं मेरी माता राधारानी के चरड़ों में आज यहां पराणा हुआ और लागली जी ने खुद इशारा कर अगर बुलाया तो तुरंत यहां ना हुआ और ब्रजवासियों के विछवाना हुआ बताने कि पंड़त प्रदीप मिश्वरा ने नौजून को उमकारेश्वर में विवादत बयान दिया था कता के पहले दिन अप्रावचन के दौरान उन्होंने कहा था राधारानी का नाम भगवान शिरी कृष्ण की 108 पठरानियों और 1600 रानियों में नहीं है राधा के पती का नाम अनैगोश है राधा जी बरसाना की नहीं रावल की रहने वाली थी बरसाना में तो राधा जी के पिता की कच्छैरी थी जहां वैं साल भर में एक बार आती थी या बयान वारल हुआ तो रसिक संत प्रेमानंद महराच ने करी च्वेतावनी दे डाली इसके बाद देशभर के संतों ने विरोध जताना शुरू कर दिया बरते विरोध को देखते हुए आखिरकार पंडत प्रदी पमिश्रा बरसाना पहुचे और नाक रगर कर माफी मांगी ब्यूरो रिपोर्ट, MP News, भोपाल